Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है inverter का connection. बहुत आदमी ने हमारा वीडियो पे कमेंट किया था कि भाई inverter का बनाओ, inverter का। तो फ्रेंड्स, अब हम आज हम हम inverter का वीडियो बनाने जा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सबको अच्छा लगेगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो फ्रेंड्स, inverter के लिए तो आपको पता है inverter का एक बैटरी होता है। आपका वो इच्छा है कितना वोल्ट का, कितना एज का लिएगा। और ये हो गया inverter, जो उसका ऊपर से होता है बैटरी का connection होता है। तो हम दिखाने जाएंगे अभी इसके साथ। तो जैसे ये हमारा न्यूट्रल और फेज, ये न्यूट्रल ए फेज, ये हमारा न्यूट्रल फेज है। ये हम अभी एक रूम का अगर करना है तो मैं कैसे होगा वो मैं दिखाता हूँ। आप इसका सेम सेम दूसरा रूम पे कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ये हमारा फेज है, फेज हमारा ये सॉकेट है inverter के लिए हमने एक सॉकेट बनाया है। और ये हमारा हो गया स्विच बॉक्स, switchboard है। इसमें पूरा स्विच है एक रूम के लिए। मान के चलो एक बल्ब का, एक फैन का और कुछ कुछ का जो बल्ब बुल्ब है पूरा इसका है ये। तो, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि ये हमारा inverter है और ये बैटरी है। तो हमारा जो ये inverter होता है ना, inverter का अंदर बेसिकली आपने देखा होगा ये एक वो होता है केबल निकला होता है जिसमें प्लग लगा होता है, कुछ इस तरीके से इसमें प्लग लगा होता है, कुछ इस तरीके से ये होता है, इसमें प्लग लगा होता है, इसमें प्लग होता है। जैसे ये हो गया हमारा, एक ऐसे होता है और एक ऐसे ऐसे प्लग में होता है हमारा, प्लग में हम प्लग इधर डालने के लिए। तो आपको सबको मालूम होगा कि ऊपर का अर्थिंग का है और ये न्यूट्रल फेज है। तो ये हमारा प्लग हो गया। तो ये हो गया हमारा प्लग का, जिधर से इसका inverter का सप्लाई आएगा, ठीक। तो अभी inverter के इसके बाद एक होता है इसमें फाइव पिन, फाइव पिन ए होता है, फाइव पिन जिधर से inverter का क्या होगा, आउट होगा। तो एक फाइव पिन होगा, आप लोगों ने देखा होगा। तो ये हमारा हो गया फाइव पिन। और एक होता है जो इधर एक प्लस माइनस कह के होता है, रेड ब्लैक कह के होता है। तो क्या है वो है ना, जो हमारा जो ये ब्लैक है, ये ब्लैक को हम क्या करेंगे, वायर से ऐसे ले आके बैटरी का माइनस वाला हिस्सा पे इसको जोड़ेंगे। फिर जो हमारा जो रेड वाला है प्लस वाला, उसको क्या करेंगे, ऐसे ले आके ऐसे बैटरी का प्लस वाला पे जोड़ेंगे। तो ये क्या हो गया कि हमारा जैसे प्लग को अभी हम इधर लगाएंगे, स्विच ऑन करेंगे तो क्या होगा हमारा ये अभी इसमें सब सप्लाई आके एसी से, अभी तो हमारा ये एसी करंट आ रहा है, एसी करंट को ये क्या करेगा, ये inverter जो होता है इसको ये डीसी में कन्वर्ट करके क्या करेगा, ये बैटरी को चार्ज देगा, बैटरी में हमारा करंट स्टोर होगा।
तब अभी तो ये बस इसका चार्ज होने के लिए आया, ये चार्ज हो रहा है, लेकिन अभी तो हम क्या करेंगे कि ये जब पावर जाएगा, हमारा पावर कट होगा, तो इसका तो पावर जाना चाहिए फ्रिज से हमें, तो इसका पावर आएगा ये जो फाइव पिन है इससे आएगा। तो इससे कैसे आएगा, तो इधर भी हम क्या करेंगे, एक सेम सेम एक एक सॉकेट लगाएंगे, एक प्लग लगाएंगे। प्लग होता है ना हमारा, ऐसे प्लग लगा के लेंगे, सेफ्टी के लिए अच्छा रहेगा। ये एक मान के चलिए हमारा एक प्लग है, प्लग में फिर ऐसे होगा, ऐसे होगा, और प्लग प्लग ये हो गया हमारा ये प्लग। ये प्लग को हम क्या करना है, इसमें लगाना है। और इसका राइट साइड से हमेशा इसका फेज बाहर निकलता है, फेज राइट साइड से बाहर निकलता है। तो ये अभी हमारा ये तो स्टोर कर रहा है DC voltage, DC voltage battery. तो क्या होता है, जब हमारा पावर कट होगा ना, तो क्या होगा, ये फिर इसका पावर रिटर्न जाके इधर से जो inverter का अंदर होता है उसको क्या करता है, वो डीसी को फिर से एसी में बनाता है, और एसी से बना के इसका थ्रू जो हमारा फाइव पिन है इसका थ्रू क्या करता है, आउट करता है उसको, ठीक है। तो जैसे हमने ये प्लग लगाया और इधर से क्या करेंगे हम, एक ही वायर, ज्यादा वायर नहीं चाहिए हमको, एक ही वायर बस फेज हमारा क्या करेंगे ले आके, जैसे हमारा है तो इधर हम लेके आएंगे, ठीक है। और आप सब लोग सोच रहे होंगे कि एक ही क्यों, न्यूट्रल क्यों नहीं। तो फ्रेंड्स ये हमारा जो इससे जो हमारा न्यूट्रल और फेज जो अंदर गया है ना, तो क्या होता है हमारा जो ए न्यूट्रल है और ए न्यूट्रल है, इसका अंदर में बाईपास होता है, बाईपास होता है अंदर में। तो क्या होता है, बाईपास होता है ना, इसलिए हमको क्या है कि हमारा यानी जो ये पावर चला भी गया ना, तो बाईपास होता है कि हमारा न्यूट्रल ऐसे है, तो हमारा अभी तो न्यूट्रल इधर आया है, तो क्या होगा, यही न्यूट्रल काम करेगा। हमको इधर से न्यूट्रल लेने का जरूरी नहीं है, एक्स्ट्रा वायर नहीं खर्चा करना है, क्योंकि इसका बाईपास होता है तो हमारा ये न्यूट्रल में भी अभी ये बैटरी का निगेटिव जो है वो न्यूट्रल उसमें जा रहा है, इसलिए हमको बस नहीं लेना है वो, बस हम फेज लेंगे। तो हम फेज लेके इधर आ गए। अभी मान के चलो हमारा जो है एक दो तीन चार स्विच है, तो एक तो मान के चले हमें फाइव पिन के लिए रखेंगे, बाकी जो बचा तीन वो हमारा मान के चलिए एक है फैन का, ये एक है बल्ब का, और ये एक भी मान के चलिए और कोई चीज का है, बल्ब का ही है मान के चलिए, समझिए। तो इसमें से हमको क्या करना है, inverter का पावर बस मान के चलिए दो पे लेना है, दो पे बस दो पे लेना है, यानी एक बल्ब पे एक फैन पे लेना है, एक बल्ब पे नहीं लेना है, एक फाइव पिन पे नहीं लेना है। तो हम क्या करेंगे इसको, जो आपको इसका अंदर का कनेक्शन तो मालूम है, जो इसका अंदर से जो कुछ इस तरीका से जो इसका कनेक्शन हुआ होता है ना, ये स्विच का मान के चलिए ऐसा हुआ, बाद में क्या होता है नीचे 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 पूरा लूप होता है। तो हम क्या करेंगे, जो उधर से जो हमारा फेज आ रहा है उसको हम हटा देंगे।
फिर इसको क्या करेंगे, ऐसे करके स्विच में हम ऐसे, जैसे हमारा बल्ब का स्विच में ये चाहिए inverter का, और फिर मान के चलिए इसमें भी चाहिए हमारा inverter का, तो क्या करेंगे हम, वो जो हमारा फेज आ रहा है उसको हम हटा देंगे, वो नहीं चाहिए। और ये फाइव पिन में हम नहीं दे रहे थे, फाइव पिन का क्या करेंगे, ऐसे इसका नीचे ऐसे इसमें कनेक्शन होगा। और जो inverter से आया उसको हम क्या करेंगे, इधर इधर जो जो स्विच में हमारा चाहिए हम स्विच पे ऐसे मान के चले हम तीन स्विच में दो बल्ब में और एक फैन में अभी दिया, तीनों में क्या करेंगे ऐसे कर लेंगे। और ये तो हमारा आउट हो गया, आप सबको तो पता ही होगा कि न्यूट्रल हम इधर से जो हमारा आया न्यूट्रल ऐसे इसमें आएंगे, फिर इधर से ही हम न्यूट्रल को क्या करेंगे, इसका उठा के हमारा मान के चलो बॉल में चला गया, फिर इधर से हम ऐसे उठा के ये हमारा फैन में, ये जैसे मान के चलो ये हमारा बल्ब है, ये हमारा फैन है, हाँ चला गया। तो अभी क्या होगा, हम स्विच देंगे तो हमारा वो पावर नहीं है इसमें, वो पावर अभी ये स्विच में नहीं दिया है हमने, क्या क्या है इसको, वो पावर को साइड करके रखा है, बस उसको फाइव पिन में दिया है। और इधर से बाकी inverter का क्या क्या है, तीनों स्विच पे दिया है। तभी आप लोग सोच रहे हैं ठीक है, जो पावर पावर जब हमारा कट होगा तो ये inverter से ऐसे होके ऐसे पावर इसका जाएगा तीन स्विच पे। लेकिन जब पावर है पावर है तो तब inverter आप लोग चाहेंगे कि यूज नहीं करें, हम उस टाइम पे inverter को यूज नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड इसके लिए क्या है कि हमारा जो ये जो inverter है ना, इसका यही काम है। अगर इसको इधर से सप्लाई मिल रहा है ना, इसका अंदर सप्लाई मिल रहा, तो क्या करेंगे, हमारा इसका कनेक्शन को अभी बस ये चार्ज होगा, यानी इससे पावर रिटर्न नहीं होगा। क्या करेंगे, इसी पावर को इधर से आ रहा है, इसी को इसी के थ्रू डायरेक्ट आउट कर देगा। यानी जो हमारा एसी जो आ रहा है ना पावर मेन, उसी को इसका अंदर जाके आउट करेगा, यानी इसका अंदर से हमारा यही पावर आएगा। उस टाइम पे बैटरी का पावर नहीं आएगा अगर हमारा पावर है तो। अगर हमारा पावर कट हो गया है तो क्या करेंगे, इसको डीसी को ऐसे एसी में कन्वर्ट करके इसका थ्रू आउट करेगा। अगर पावर है तो यही पावर जो हमारा पावर है वही आएगा, बैटरी का नहीं आएगा उस टाइम पे। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप लोग अच्छे से समझ गया होगा inverter का कनेक्शन। अगर फ्रेंड्स आप लोग चाहते हैं कि inverter का जो पूरा रूम पे, मतलब जो आपको जो एक पूरा रूम है आपका जो एमसीबी बॉक्स है उधर से आप कनेक्शन लेना चाहते हैं, तो इसके लिए मैं एक और वीडियो बनाएंगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग को अच्छा लगा होगा, आप लोग समझ गए होंगे inverter का कनेक्शन के बारे में। Thank you friends, thank you for watching.